साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल bigjosh के द टॉप 20 शो में। तो साथियों, आज की इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं UPSSSC द्वारा आयोजित कृषि भर्ती परीक्षा 2010 की प्रीवियस ईयर्स के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में, जो कि आने वाली agta एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। तो सभी प्रश्नों को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि सभी प्रश्न एग्जाम ओरिएंटेड और सेलेक्टिव हैं। तो आइए देखते हैं। जैसे हमारा पहला प्रश्न है, कौन सा तृणनाशक कांस को समूल रूप से नियंत्रित करता है? इन चारों में से कौन सा ऐसा रसायन है जो कांस को समूल रूप से नियंत्रित करता है? ऑप्शन ए है टू फोर डी, सीमाजीन, आइसोप्रोट्यूरान, ग्लाइफोसेट। तो कांस का रासायनिक नियंत्रण जो है कि ग्लाइफोसेट के द्वारा किया जाता है। साथ में ये भी बात याद रखिएगा, ये नॉन सेलेक्टिव हर्बिसाइड है। कौन सा? नॉन सेलेक्टिव हर्बिसाइड है। तो इसको भी याद रखिएगा, क्योंकि आपसे एग्जाम में कभी कभी पूछ देता है कि ग्लाइफोसेट जो है कि सेलेक्टिव हर्बिसाइड है या फिर नॉन सेलेक्टिव हर्बिसाइड है। तो याद रखिएगा ग्लाइफोसेट हमारा नॉन सेलेक्टिव हर्बिसाइड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतःफसली खेत लाभदायक होती है जब भूमि तुल्यांक अनुपात एल ई आर होता है। एल ई आर क्या होता है? शून्य, एक से कम, एक, एक से अधिक। तो इसमें राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, एक से अधिक। अंतःफसली खेती की एल ई आर, जो अंतःफसली खेती होती है उसका एल ई आर जो है कि एक से अधिक होना लाभदायक होता है। एल ई आर की फुल फॉर्म की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है लैंड इक्विवेलेंट रेशियो, जो कि हमेशा एक से अधिक होना चाहिए, तभी यह लाभदायक होता है। तो इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूखे की स्थिति में ज्वार के पौधे के किस भाग से धुरिन का संश्लेषण होता है? तो पहले समझिए धुरिन होता क्या है। धुरिन जो है कि एक पॉइजनस केमिकल होता है जिसकी zero point five gram, zero point five gram यदि पशु को खिला दिया जाए तो पशु की मृत्यु हो जाती है। तो ये जो धुरिन हमारा होता है वह किससे प्राप्त होता है? पौधे के जड़ों से, पत्तियों से, तने से या फिर सभी भागों से। तो सूखे की स्थिति में धुरिन का संश्लेषण जो है कि जड़ों से होता है। किससे होता है? जड़ों से होता है। तो इसलिए हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। तो याद रखिएगा कि 0.5 ग्राम की मात्रा यदि पशु खा लेता है तो उसकी मृत्यु भी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गेहूं शोध निदेशालय स्थित है, कहाँ पे स्थित है? हैदराबाद में, बेंगलौर में, करनाल में, लुधियाना में। तो इसका राइट आंसर आई होप आप सभी को पता होगा कि करनाल में। कहाँ पे गेहूं शोध निदेशालय हमारा करनाल में है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगभग परीक्षाओं में पूछा जाता है, तो इसको अच्छे से ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय भूमि एवं जल संरक्षण शोध एवं प्रशिक्षण संस्थान का हेडक्वार्टर है कहाँ पे है? आगरा, चंडीगढ़, देहरादून, ऊट मकान। तो इसमें राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, देहरादून में। केंद्रीय भूमि एवं जल संरक्षण शोध एवं प्रशिक्षण संस्थान जो है कि हमारा देहरादून में स्थित है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। वहीं पे बात करें आई आई एस एस, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? पहले तो इसका फुल नेम जानते हैं। इसका फुल नेम होता है Indian Institute of Soil Science, जो कि हमारा भोपाल में स्थित है। कहाँ पे स्थित है? भोपाल में स्थित है। तो ये भी याद रखिएगा। पहला तो ये केंद्रीय भूमि एवं जल संरक्षण शोध एवं प्रशिक्षण संस्थान का हेडक्वार्टर जो है कि हमारा देहरादून में है। दूसरा ये भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट बन जाता है, आई आई एस एस कहाँ पे स्थित है? Indian Institute of Soil Science, जो कि भोपाल में स्थित है। और भोपाल हमारा कहाँ पे पड़ता है? मध्य प्रदेश एमपी में पड़ता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जल विभव का जल पौधों के उपलब्ध होता है? ऑप्शन ए है पंद्रह बार दाब के ऊपर, इकतीस बार दाब के ऊपर, जीरो पॉइंट थ्री बार दाब से पंद्रह बार दाब तक, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसमें राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, जीरो पॉइंट थ्री बार दाब से पंद्रह बार दाब तक जो है कि मुरझान बिंदु होती है, जिसे विल्टिंग पॉइंट कहते हैं। विल्टिंग पॉइंट जो जीरो पॉइंट थ्री बार दाब होता है उससे पंद्रह बार दाब तक जो है कि विल्टिंग पॉइंट कहते हैं। जल विभव का जल जो है कि पौधे के लिए उपलब्ध रहता है। जो जीरो पॉइंट थ्री बार दाब है उससे पंद्रह बार दाब तक जो होता है कि जल विभव पौधे के लिए उपलब्ध रहता है। और ये भी याद रखिएगा, इसी जल को जो है कि हम अवेलेबल वाटर कहते हैं, अवेलेबल वाटर कहते हैं। तो इसको भी याद रखिएगा, अवेलेबल वाटर किसे कहते हैं, एग्जाम में आपसे पूछ सकता है। तो जीरो पॉइंट थ्री बार दाब से पंद्रह बार दाब तक जो जल उपलब्ध होता है वो हमारा अवेलेबल वाटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धान की फसल की जल मांग होती है, कितनी जल मांग होती है? पंद्रह सौ मिलीमीटर, बारह सौ मिलीमीटर, हज़ार मिलीमीटर, 900 मिलीमीटर। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा 1500 मिलीमीटर। धान की फसल की जलमांग जो हमारी होती है 1500 मिलीमीटर होती है, आप सभी को पता होगा। अगर बात करें गन्ने की कि गन्ने की जलमांग कितनी होती है, तो गन्ने की जलमांग जो हमारा होती है 1500 मिलीमीटर से हमारा 1600 मिलीमीटर, सबसे अधिक जलमांग जो हमारा गन्ने के ही होती है। तो ये याद रखिएगा, आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि सबसे अधिक जलमांग किस फसल की होती है, धान, गेहूं, गन्ना, मूंगफली। तो इसमें हमारा राइट आंसर गन्ना हो जाएगा। क्या हो जाएगा? गन्ना हो जाएगा। गन्ने की जलमांग सर्वाधिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ही खेत में एक ही समय में विभिन्न ऊंचाइयों वाले पौधे को उगाने को कहते हैं। क्या कहते हैं? एक ही समय में एक ही फसल में विभिन्न ऊंचाइयों वाले, जैसे कि एक का हाइट इतना हो गया, दूसरे का हाइट इतना हो गया, तीसरे का हाइट इतना हो गया, तो ऐसे बोई गई फसल को हम क्या कहते हैं? ऑप्शन ए है बहुफसली खेती, बहुमंजली खेती, अविराम खेती या फिर मिश्रित खेती। तो इसे हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, बहुमंजिल खेती। इसमें आप देख सकते हैं ऐसे सीक्वेंस में फसलों को बोया गया है, तो ऐसे ये बहुमंजिल के रूप में दिखाई दे रही है। तो आप इसको ऐसे ही समझ सकते हैं, ऐसी खेती को जो है कि बहुमंजिल खेती भी कहते हैं। आपकी बेहतर जानकारी बता दें कि मल्टीपल क्रॉपिंग किसे कहते हैं। तो एक ही वर्ष में तीन या अधिक फसलें लेना मल्टीपल क्रॉपिंग कहलाती है। जैसे बाजरा, गेहूं, सरसों, इन तीनों की खेती एक साथ में आप करते हैं तो हमारा मल्टीपल क्रॉपिंग कहला जाती है। वहीं अगर बात करें मिश्रित खेती किसे कहते हैं, एक ही ऋतु में एक ही खेत में दो या दो से अधिक फसलों को उगाना मिक्स्ड क्रॉपिंग कहलाती है। जैसे गेहूं में सरसों बो दीजिए, अरहर के साथ मूंगफली को लगा दीजिए, तो ये हमारा मिक्स्ड क्रॉपिंग का एग्जाम्पल हो जाता है। तो इन तीनों क्वेश्चन को आप याद रखिएगा, एग्जाम में आपको एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नील हरित शैवाल द्वारा नत्रजन का अनुमानित स्थिरीकरण होता है, कितना होता है? 15 से 45 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, 50 से 75 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, 60 से 80 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, 100 से 120 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। तो इसे हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नील हरित शैवाल द्वारा नत्रजन का अनुमानित स्थिरीकरण जो हमारा होता है 15 से 45 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से होता है। वहीं अगर एजोला की बात करें कि एजोला के द्वारा नत्रजन कितना हमारा स्थिरीकरण होता है, तो 40 से 60 किलोग्राम 40 से 60 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से एजोला के द्वारा नत्रजन स्थिरीकरण होता है। तो साथ ही में एजोला को भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाता है, सोयाबीन में नत्रजन स्थिरीकरण के लिए जिम्मेदार जीवाणु है। कौन सा जीवाणु है सोयाबीन में नत्रजन स्थिरीकरण करने के लिए? Rhizobium leguminosarum, Rhizobium phaseoli, Rhizobium meliloti, Rhizobium japonicum. तो सोयाबीन में नत्रजन स्थिरीकरण के लिए जिम्मेदार जीवाणु जो है कि राइजोबियम जैपोनिकम हो जाता है। इसको आप याद रखिएगा, बहुत बार क्वेश्चन में देखने को मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेट्राजोलियम क्लोराइड का उपयोग किस परीक्षण में किया जाता है? ऑप्शन ए है बीज के अंकुरण, बीज का जीवन क्षमता, बीज की शुद्धता या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाता है। टेट्राजोलियम क्लोराइड का उपयोग जो है कि बीज की जीवन क्षमता परीक्षण के लिए किया जाता है। यह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो लगभग परीक्षाओं में पूछा जाता है, तो इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक किलोग्राम नत्रजन निम्नलिखित मात्रा में यूरिया के समतुल्यांक होता है। कितना होता है? 4.25 किलोग्राम, 6.75 किलोग्राम, 2.2 किलोग्राम, 3.25 किलोग्राम। तो साथियों यदि आप प्रैक्टिस सेट लगाते होंगे तो इस क्वेश्चन को आप जरूर देखे होंगे कि एक किलोग्राम नत्रजन में निम्नलिखित मात्रा में यूरिया का समतुल्यांक होता है, तो हमारा होता है 2.22 किलोग्राम। तो इसको याद रखिए, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी भूमियाँ धान्यों की खेती के लिए उपयुक्त हैं? ऑप्शन ए है alluvial soil, red soil, lateritic soil या फिर ब्लैक सॉइल। इसमें राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। जलोढ़ मृदाओं में जो है कि धान की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मानी जाती है। क्यों? क्योंकि इन मृदाओं में जो है कि पोटास और चूना प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। यह मिट्टी खेती की दृष्टि से सर्वोत्तम होती है। इस मृदा में धान्य फसलें सबसे अधिक उपयुक्त होती हैं। धान्य फसलों के साथ साथ इसमें तिलहनी, दलहनी आदि फसलों की खेती की जाती है। इसलिए जलोढ़ मृदा जो है कि धान्य फसलों की खेती के लिए उपयुक्त मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मक्के में सफ़ेद कलिका बीमारी होती है, किसकी कमी से होती है? लौह तत्वों की कमी से, जिंक की कमी से, मैग्नीशियम की कमी से या फिर नत्रजन की कमी से। तो मक्का में सफ़ेद कलिका रोग जो है कि मुख्यतः जिंक की कमी के कारण होती है। किसकी कमी के कारण? जिंक की कमी के कारण होती है। इस रोग में पौधे के ऊपरी भाग की पत्तियां जो है कि सफ़ेद हो जाती हैं। अगर इसकी रोकथाम की बात करें तो इसकी रोकथाम के लिए 20 से 25 किलोग्राम कितना? 20 से 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से जिंक सल्फेट का यूज करें। किसका? जिंक सल्फेट का, Z N S O four का यूज करें। नेक्स्ट क्वेश्चन बन जाता है, अकार्बनिक नत्रजन के कार्बनिक नत्रजन में रूपांतरण को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? खनिजीकरण, चलीकरण, अचलीकरण या फिर नाइट्रीकरण। तो इसमें राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, खनिजीकरण। और कार्बनिक नत्रजन के कार्बनिक नत्रजन में रूपांतरण को जो है कि खनिजीकरण कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूमि में पाई जाने वाली कार्बनिक कार्बन की मात्रा मापन है किसका? उपलब्ध नाइट्रोजन का, उपलब्ध नत्रजन का, उपलब्ध फास्फोरस का, उपलब्ध पोटास का या फिर उपलब्ध कैल्शियम का। तो इसमें राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, भूमि में पाई जाने वाली कार्बनिक कार्बन की मात्रा का मापन जो है कि उपलब्ध नत्रजन का है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यह ट्रेंडिंग क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछा जा रहा है, तो इसको आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लवणीय क्षारीय मृदाओं में आमतौर पर कमी होती है। किसकी कमी होती है? नत्रजन और जिंक की, नत्रजन और फास्फोरस की, नत्रजन और गंधक की, फास्फोरस और गंधक की। हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, लवणीय एवं क्षारीय मृदाओं में आमतौर पर जो है कि नत्रजन और जिंक की कमी होती है। देखिए सॉइल साइंस से अगर क्वेश्चन उठाता है तो आपको इससे एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा, तो ध्यान से पढ़िएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जनपद में लाल मिट्टियाँ पाई जाती हैं? ऑप्शन ए है कानपुर, ललितपुर, इटावा, वाराणसी। तो ललितपुर में जो है कि उत्तर प्रदेश के ललितपुर जनपद में लाल मिट्टियाँ सर्वाधिक पाई जाती हैं। उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर, झांसी, बांदा, हमीरपुर जिले में मुख्य रूप से ये मिट्टियाँ पाई जाती हैं, जबकि ललितपुर में कुछ भागों में जो लाल और काली मिट्टियाँ पाई जाती हैं। लेकिन इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी ही होगा, ललितपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपास की काली मृदा में अधिकतम होती है, क्या होती है? ऑप्शन ए है इलाइट की, मॉन्टमोरिलोनाइट की, केओलिनाइट की, हेलोसाइट की। तो इसमें राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, मॉन्टमोरिलोनाइट की। कपास की काली मृदा में जो अधिकता होती है वो मॉन्टमोरिलोनाइट की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पदार्थ को सुपर फास्फेट के साथ नहीं मिला जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किस पदार्थ को सुपर फास्फेट के साथ नहीं मिलाया जा सकता है? ऑप्शन ए है अमोनियम सल्फेट, Potassium sulphate, calcium carbonate, potassium cyanide. तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, कैल्शियम कार्बोनेट। कैल्शियम कार्बोनेट पदार्थ को सुपर फास्फेट के साथ नहीं मिलाया जाता है। आपकी बेहतर जानकारी के बता दें कि जबकि ammonium sulphate, potassium sulphate, potassium chloride के साथ सुपर फास्फेट को मिलाया जा सकता है, जबकि यूरिया और कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट के प्रयोग करने से थोड़ा पहले मिला सकते हैं, लेकिन जो है कि कैल्शियम कार्बोनेट को जो है कि सुपर फास्फेट के साथ नहीं मिलाया जा सकता है, इसलिए हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। तो साथियों ये रहे हमारे टॉप ट्वेंटी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आने वाली आगामी परीक्षा AGTA में पूछे जाने की हंड्रेड परसेंट संभावना है। तो आई होप आप सभी लोग को सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ आए होंगे और लर्न हो गए होंगे।